हेलो गैस केसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गैस कि आपको A3X 5G फोन में आप लोग नेटवर्क पोब्लेम को केसे सॉल्व कर सकते हो अगर आपके पास एक आपको A3X 5G फोन है और इस फोन केसे आप लोग अपने इस फोन में नेटवर्क पोब्लेम को सॉल्व कर सकते हो गाई तो आज के वीडियो में ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास्त तक देखिए और अगर वीडियो पसान आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्र कर दीजिए क्लिक करने के बाद थोरा सा नीचे आपको एक option मिलेगा access point names का तो इस access point names पे क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद ऊपर three dot का option आएगा three dot पे क्लिक करेंगे reset access points का option है अगर फिर भी solve नहीं हो रहे तो आपको फिर से settings में जाना है और यह आपर से आपको एक search का option मिलेगा search पे क्लिक करना है और आपको टाइप करने reset reset टाइप करती reset network settings का option आएगा तो इस reset network settings पे क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद यहापर जो reset network settings है इस पे क्लिक करके आपको अपने phone के pattern को डालना है और यहापर से reset करते हैं reset करते ही आपका network setting reset हो जाएगा और आपके phone में network problem भी solve हो जाएगा तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने oppo a3x 5G phone में आप लोग network problem को solve कर सकते हो तो कैसा लगागा इस आप लोगों को यह वीडियो अगर वीडियो पसान आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजिए मिलते हैं कर लेक नेक्स वीडिय वीडियो में तब तक के लिए बाबाई